हेलो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में देखेंगे एट ग्रेड अभ्यास पुस्तिका 2024-25 कक्षा 7 विषय हिंदी। आज की वीडियो में देखेंगे पाठ 18। पाठ 18 में लोकमाता अहिल्याबाई। चलिए क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पहला क्वेश्चन आता है आपका, प्रशिक्षित शब्द में उपसर्ग है, आपका उत्तर हो जाएगा प्र। दूसरा है अहिल्याबाई की वीरता की सभी बहुत प्रशंसा करते थे, वाक्य में रेखांकित शब्द का विलोम होगा, तो आपको उत्तर में करना है निंदा करना। इसके बाद आता है आपका तीसरा में है अहिल्याबाई होलकर अपने धार्मिक कार्यों से सारे भारत को बांधने वाली थी, तो आपको उत्तर में करना है राष्ट्रीय एकता के सूत्र में। इसके बाद चौथा में है महारानी अहिल्याबाई का विवाह किसके साथ हुआ था, आपको उत्तर में करना है खांडेराव होलकर। पाँच में है अहिल्याबाई की तरह अन्य कौन सी महिला शासक हुई, तो आपको उत्तर में करना है रानी लक्ष्मीबाई। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, यहाँ पे खाली स्थान भरना है आपको, छः में भरना है आपको लोकमाता, सात में भरना है आपको चांदी, आठ में भरना है आपको ता, और इसके बाद नौ में भरना है आपको घबरा गया, आठवें में भरना है आपको आयकर, दस में भरना है आपको आयकर। इसके बाद आता है आपका अति लघुत्तरीय प्रश्न। प्रश्न क्रमांक ग्यारह में है रानी अहिल्याबाई ने धर्मशालाएँ क्यों बनाई थी, तो आपको उत्तर में करना है यात्रियों की सुविधा हेतु रानी अहिल्याबाई ने धर्मशालाएँ बनवाई थी ताकि वे आराम से तीर्थ स्थलों की यात्रा कर सकें। प्रश्न क्रमांक बारह में है अहिल्याबाई के सामने बड़े बड़े दिग्गजों के छक्के छूट जाते थे, वाक्य में रेखांकित मुहावरे का अर्थ रेखांकित मुहावरे का अर्थ अपने शब्दों में लिखिए, तो आपको उत्तर में करना है परीक्षा के कठिन प्रश्न देखकर विद्यार्थी के छक्के छूट गए। तेरह में है जन कल्याण हेतु अहिल्याबाई ने कौन सा व्रत लिया, आपको उत्तर में करना है जन कल्याण हेतु अहिल्याबाई ने होलकर राज की सेवा का व्रत लिया और प्रजा की भलाई के लिए कार्य किया। चौदह में रानी अहिल्याबाई की सभी भूरी भूरी प्रशंसा करते थे, वाक्य में रेखांकित शब्द का अर्थ लिखिए, तो आपको उत्तर में करना है भूरी भूरी प्रशंसा का अर्थ है अत्यधिक प्रशंसा करना। इसके बाद आता है आपका लघुत्तरीय प्रश्न। प्रश्न क्रमांक पंद्रह में पाठ के आधार पर रानी अहिल्याबाई के चरित्र की चरित्र की तीन विशेषताएं लिखिए। आपको उत्तर में करना है अहिल्याबाई के चरित्र की तीन विशेषताएं। पहला है साहसिक और वीरता से भरपूर, दूसरा है बुद्धिमान और दूरदर्शी शासक, तीसरा है धार्मिक और परोपकारी। सोलह में अहिल्याबाई की किस चतुराई के कारण रघोबा ने युद्ध नहीं किया, तो आपको उत्तर में करना है अहिल्याबाई ने चतुराई से रघोबा को यह संदेश भेजा कि अगर वह युद्ध करेगा तो या तो एक नारी से हार जाएगा या एक विधवा का राज्य हड़पने का कलंक लगेगा, इस कारण रघोबा ने युद्ध नहीं किया। सत्रह में लूटपाट की समस्या अहिल्याबाई ने किस तरह हल की, तो आपको उत्तर में करना है अहिल्याबाई ने भीलों के सरदार को ही यात्रियों की सुरक्षा का दायित्व देकर यह नियम बनाया कि जिस इलाके में लूटपाट होगी उसकी भरपाई वहाँ के लोग करेंगे। इस तरह लूटपाट की समस्या हल की।
अठारह में रानी ने रघुवा से मिलने की क्या शर्त रखी? तो आपको उत्तर में करना है, रानी ने रघुवा से कहा कि यदि वह संवेदना व्यक्त करने आ रहा है तो सेना लेकर नहीं, बल्कि पालकी में बैठकर आए, तभी वह उसका स्वागत करेंगी। इसके बाद आता है आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। प्रश्न क्रमांक उन्नीस में महारानी अहिल्या के शासनकाल में उनके द्वारा किए गए सामाजिक कार्यों का उल्लेख कीजिए। तो आपको उत्तर में करना है, महारानी अहिल्याबाई ने धर्मशालाएँ, मंदिर, कुएँ और बावड़ियाँ बनवाकर समाज सेवा की समाज सेवा की। उन्होंने प्रजा के हित के लिए किसानों को सुविधा दी, उद्योगों का उद्योगों को बढ़ावा दिया और साहित्यकारों को प्रोत्साहित किया। उनके कार्यों से राज्य में शांति और समृद्धि कायम रही, जिससे प्रजा सुखी और संतुष्ट रही। तो आपको इस तरह आंसर करना है। यह था आपका लास्ट क्वेश्चन। यहाँ पे हमारी वीडियो कंप्लीट होती है। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।